ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ 91। न्यूज़ 91 आवाज हम सबकी।
नमस्कार, मैं हूँ माधुरी, आप देख रहे हैं news 91 Rajasthan tea time bulletin में आपका स्वागत है। प्रदेश और संभाग की ताजा तरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलिए खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की टॉप हेडलाइंस पर। उदयपुर में ओबीसी समाज के सम्मेलन में उठी आवाज, शैक्षणिक, आर्थिक और राजनीतिक उत्थान के लिए एकजुट होने की रखी मांग। कतिपय लोगों द्वारा एससी एसटी के फर्जी मुकदमे बनाने पर ग्रामीणों में दिखा रोष, एसडीएम से कार्रवाई करने की रखी मांग। और हिरणमगरी और बादड़ी को जोड़ने वाली पुलिया पर बिना वैकल्पिक रास्ता दिए ठेकेदार ने किया काम शुरू, मार्ग अवरुद्ध होने से परेशान क्षेत्रवासियों ने जताया विरोध। बुलेटिन की शुरुआत में बात करते हैं ओबीसी समाज को संगठित करके इनके आर्थिक, शैक्षणिक और राजनीतिक भविष्य के बारे में जागरूक करके इन्हें आगे बढ़ाने के मकसद से अब समाज ने कदम बढ़ाना शुरू कर दिया है। सात वार्डों में निवास करने वाले ओबीसी समाज के प्रतिभावान छात्र छात्राओं को सम्मानित करने के लिए आयोजित सम्मेलन में सभी पार्टियों से जुड़े लोग मौजूद थे। सभी ने एक सुर में यह बात कही कि यदि ओबीसी समाज एकजुट हो जाए तो हमें अपने समाज के उत्थान को लेकर कोई दिक्कत नहीं आएगी। सर्व ओबीसी समाज महापंचायत ट्रस्ट की ओर से आयोजित सम्मेलन में सभी राजनीतिक पार्टियों से जुड़े लोगों ने शिरकत करते हुए समाज के उत्थान और प्रगति का संकल्प लिया। इस दौरान ट्रस्ट के संस्थापक ने कहा कि उदयपुर में 60 प्रतिशत से ज्यादा ओबीसी समाज के लोग निवास करते हैं। यदि ये सभी एकजुट हो जाए तो ओबीसी समाज के उत्थान और विकास का कार्य तेज गति से किया जा सकता है। सर्व ओबीसी समाज महापंचायत ट्रस्ट की ओर से आयोजित ये तीसरा अवार्ड सम्मेलन था। इस सम्मेलन में हिरणमगरी क्षेत्र के सात वार्डों के ओबीसी समाज के प्रतिभावान छात्र छात्राओं को पुरस्कृत कर सम्मानित किया गया। इस मौके पर ट्रस्ट के संस्थापक दिनेश माली ने कहा कि ओबीसी समाज एकजुट हो जाए तो हमें अपना आर्थिक, शैक्षणिक और राजनीतिक उत्थान करने में कोई अड़चन नहीं आएगी।
ये तृतीय वार्ड सम्मेलन किया जा रहा है, जिसमें सात वार्डों का ये सम्मेलन जो हिरणमगरी सेक्टर नंबर तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ तक का सम्मेलन है। इस क्षेत्र के जो प्रतिभावान बच्चे हैं, जो दसवीं और बारहवीं में जो बोर्ड की परीक्षाओं में साठ परसेंट से ऊपर अंक लाए हैं, उनको सभी को सिल्वर मेडल, गोल्ड मेडल और अपने ब्रॉन्ज मेडल से सम्मानित किया जाएगा। इसके अलावा जो ओबीसी वर्ग की 91 जाति हैं, उन सभी जाति वर्ग को यह बुलाया गया है। उनसे आ, आ, उनको अपनी इस ओबीसी जातियों को जानकारी देनी है और ओबीसी वर्ग जो वर्तमान में उदयपुर में भी 60 परसेंट से ज़्यादा है, इनको अवगत कराना है, जागरूक करना है और आने वाले समय में ओबीसी वर्ग के आर्थिक, शैक्षणिक और राजनीतिक भविष्य के लिए इनको संगठित करके आगे बढ़ाना है और यही आज हमारा परम उद्देश्य है।
यहाँ की खुशबू, यहाँ का स्वाद, वैदेही फूड प्लाजा का नाश्ता है ही इतना लाजवाब। जब गारंटी शुद्ध मूंगफली तेल की मिलती है तो खाने की भूख और बढ़ती है, क्योंकि क्वालिटी मतलब Vaidehi food plaza at Ayurved circle, Radaji चौराया।
एससी एसटी के फर्जी मुकदमे में फंसाने की धमकी देकर झगड़ा करने का आरोप लगाते हुए ग्रामीणों ने ऐसे लोगों को चिन्हित करने और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की मांग की है। इसकी शिकायत लेकर ग्रामीणों ने उपखंड अधिकारी को ज्ञापन सौंपा और कड़ी कार्रवाई की मांग की है। अपनी इस मांग को लेकर ग्रामीणों ने ऐसे लोगों के खिलाफ प्रदर्शन भी किया है। मामला राजसमंद जिले के amet तहसील की जिलोला ग्राम पंचायत के भादला गांव का है। बताया जा रहा है कि गांव के कुछ लोगों के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर एसडीएम को शिकायत करने पहुंचे ग्रामीणों की शिकायत है कि कुछ लोग बिना वजह एससी एसटी मुकदमे में फंसाने की धमकी देकर उन्हें परेशान कर रहे हैं। उन्होंने बताया, सार्वजनिक कार्यक्रमों में आकर गाली गलौज निकालते हैं। भादला गांव के नारायण लाल पिता कालूराम जाति सालवी, डाली पत्नी कालूराम जाति सालवी आदि के द्वारा पूरे गांव वालों के साथ में गाली गलौज निकालते हुए फर्जी तरीके से एससी एसटी में फंसाने की धमकी देकर डराते हैं तथा आए दिन ग्रामवासियों के साथ बिना किसी कारण के लड़ाई झगड़ा करने पर आमाद रहते हैं। आरोपी कहते हैं कि हम अनुसूचित जाति के हैं, राजनीति में अच्छी पहुंच होने के कारण हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। समस्त ग्रामवासियों ने इन लोगों के खिलाफ कठोर कार्रवाई करने की मांग करते हुए ज्ञापन सौंपा।
S T S T S T case का धमकी लगाते हैं बार बार। नारायण लाल कालू सालवी और डाली कालूराम सालवी।
अच्छा।
उदयपुर के हिरणमंगरी सेक्टर तीन चार पांच और मादड़ी को जोड़ने वाली पुलिया को ठेकेदार ने बिना वैकल्पिक रास्ता बनाए काम शुरू कर दिया, जिससे इस क्षेत्र के व्यापारी, स्कूली बच्चे, क्षेत्रवासी और इस मार्ग में गुजरकर औद्योगिक क्षेत्र में काम के लिए जाने वालों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
स्थानीय लोगों का कहना है कि इस पुलिया का रास्ता रोकने से पहले ठेकेदार को एक वैकल्पिक रास्ता बनाना चाहिए था, लेकिन उसने जल्दबाजी में और मनमानी तरीके से काम करना शुरू कर दिया और ऐसा कोई वैकल्पिक रास्ता नहीं बनाया, जिससे लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। अब यह पुलिया बनने में काफी समय लगेगा, जिससे यहाँ का व्यापार प्रभावित होगा और दीपावली भी आने वाली है। स्थानीय व्यापारियों ने इस बारे में जिला कलेक्टर को ज्ञापन देकर वैकल्पिक मार्ग बनाने की मांग की है। उदयपुर पुलिस ने बेकरिया थाना क्षेत्र में अवैध शराब के भंडारण की शिकायत मिलने पर एक मकान में दबिश देकर अवैध शराब बरामद की है और इस मामले में एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। विधानसभा चुनावों के दौरान अवैध शराब के परिवहन की रोकथाम के लिए चलाए जा रहे अभियान के तहत पुलिस ने इस कार्रवाई को अंजाम दिया है। जिला पुलिस अधीक्षक उदयपुर भुवन भूषण यादव के आदेश के तहत आगामी विधानसभा के चुनाव के मद्देनजर अवैध शराब भंडारण व परिवहन के विरुद्ध कार्रवाई किए जाने की कड़ी में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक खैरवाड़ा पर्वत सिंह कोटड़ा डिप्टी रामेश्वर लाल के सुपरविजन में बेकरिया थानाधिकारी प्रभु सिंह चुंडावत और उनकी टीम ने कार्रवाई को अंजाम देते हुए खिला तिराए से हीरालाल पिता फूलचंद खराड़ी निवासी चतरपुरा थाना झाड़ोल के ठिकाने पर रेड की थी। इस दौरान उसके द्वारा अवैध रूप से भंडारण किए चार कार्टून शराब पुलिस ने बरामद किए हैं। पुलिस ने शराब जब्त करते हुए हीरालाल को गिरफ्तार किया है और धारा उन्नीस बटे चौपन एक्साइज एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। आइए बात करते हैं विधानसभा चुनाव को लेकर। विधानसभा चुनाव के मद्देनजर अंग्रेजी शराब तस्करी की रोकथाम के अभियान के तहत थानाधिकारी राकेश कटारा के नेतृत्व में चेक पोस्ट रास्ता पाल पर नाकाबंदी की जा रही थी। इसी दौरान गड़ा गोकल की तरफ से एक तेज गति से कार आती दिखाई दी, जिसे पुलिस जाब्ता द्वारा बैरिकेड लगाकर रोका तो स्पीड कार नंबर जीजे अड़तीस बी डी चार पाँच सात एक में बैठे दोनों लोग घबराए हुए लगे। इसके बाद शक होने पर कार की गहनता से जांच की गई तो कार में बने हुए लोहे के तीन गुप्त केबिन के अंदर शराब भरी हुई थी। इस पर चालक और उसके साथी को गिरफ्तार कर शराब को जब्त कर लिया गया है। dungarpur पुलिस अधीक्षक कुंदन कंवरिया ने बताया कि अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक निरंजन चारण और उप अधीक्षक सीमलवाड़ा सुरेश छाबरिया के सुपरविजन में चलाए जा रहे अवैध शराब के परिवहन की रोकथाम अभियान के तहत चेक पोस्ट रास्तापाल पर नाकाबंदी कर रहे थे। इसी दौरान गड़ा गोकल की तरफ से एक तेज गति से आती हुई कार नजर आई, जिसे हेड कांस्टेबल मय जाब्ता द्वारा बैरिकेड आड़े लगाकर रोका और चालक से पूछताछ की तो कार में सवार दोनों लोग कोई संतोषप्रद जवाब नहीं दे पाए। इस पर कार के अंदर कुछ अवैध गतिविधि होने का संदेह होने से उक्त दोनों व्यक्तियों को नीचे उतार कर चेक किया गया तो कार के आगे की सीट के नीचे तीन लोहे के गुप्त केबिन दिखाई दिए। केबिन संदिग्ध होने से सभी को खोलकर देखा गया तो इनमें शराब की 160 बोतलें बरामद हुई। अवैध रूप से शराब परिवहन होना पाए जाने पर मुकदमा दर्ज कर दोनों को गिरफ्तार किया गया तथा कार और शराब भी जब्त कर ली गई। कार की तलाशी के दौरान पुलिस को एक और नंबर प्लेट बरामद हुई, जिसके नंबर जी जे अड़तीस बी टी पैंतालीस इकहत्तर एक कार में रखी हुई मिली। नंबर प्लेट से ये लोगों को गुमराह करने का प्रयास कर रहे थे। गुजरात की नंबर प्लेट आर जे अठारह सी डी शून्य छः पाँच सात पुलिस ने बरामद की। झुंझुनू जिले के कोपर पुलिस थाना क्षेत्र में रहने वाले पंकज गुर्जर और तेजपाल गुर्जर गिरफ्तार करते हुए मामला दर्ज कर लिया गया और मामले का अनुसंधान जारी है। चलते चलते फिर नजर डालते हैं आज की टॉप हेडलाइंस पर। उदयपुर में ओबीसी समाज के सम्मेलन में उठी आवाज, शैक्षणिक, आर्थिक और राजनीतिक उत्थान के लिए एकजुट होने की रखी मांग। कतिपय लोगों द्वारा एससी एसटी के फर्जी मुकदमे बनाने पर ग्रामीणों में दिखा रोष, एसडीएम से कार्रवाई करने की रखी मांग। और हिरणमंगरी और बादड़ी को जोड़ने वाली पुलिया पर बिना वैकल्पिक रास्ता दिए ठेकेदार ने किया काम शुरू, मार्ग अवरुद्ध होने से परेशान क्षेत्रवासियों ने जताया विरोध। अपने स्मार्टफोन पर प्रदेश भर की खबरों से अपडेट रहने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। अब दीजिए इजाजत माधुरी को। आप बने रहिए न्यूज़ 91 पर। नमस्कार।
ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ 91। न्यूज़ 91, आवाज हम सबकी।